हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Infinix Note eight series के बारे में। इसमें आपको दो स्मार्टफोन्स देखने को मिलने वाले हैं, Infinix Note eight and Infinix Note eight i. So guys, ये दोनों ही स्मार्टफोन्स काफ़ी बेटर स्पेसिफिकेशंस के साथ आने वाले हैं। जिस प्राइस सेगमेंट में ये लॉन्च होंगे उसमें आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इन दोनों ही स्मार्टफोन्स के बारे में। अगर हम बात करें अभी इन्फिनिक्स के रिसेंटली लॉन्च हुए इन्फिनिक्स नोट सेवन के बारे में, तो गाइज़ उसमें भी आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल रही थी। सो गाइज़, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इनकी कंफर्म स्पेसिफिकेशंस को लेकर। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही latest tech videos. So guys, Infinix अपने बजट सेगमेंट के स्मार्टफोन में काफ़ी बेटर फीचर्स को प्रोवाइड करा रहा है।
के लिए।
इसी को लेकर अगर हम बात करें Infinix Note eight की, तो यहाँ पर आप six point nine five inches की एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ एक डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जो कि I P S L C D display रहने वाली है। सो गाइज़, यहाँ पर आपको अप्रॉक्स सेवन इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी बड़ी डिस्प्ले रहने वाली है। अगर यहाँ पर आप कोई मूवी देखते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा। अगर हम बात करें इसके प्रोसेसर को लेकर, तो इसमें आपको मीडियाटेक की ओर से हीलियो जी एट्टी का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी बेटर प्रोसेसर रहने वाला है गेमिंग के लिए। और गाइज़, इसमें आपको six G B one twenty eight G B की स्टोरेज कैपेसिटी भी देखने को मिल जाएगी, जिसको आप एक्सपेंड कर पाएंगे माइक्रो एस डी कार्ड के थ्रू। अगर हम बात करें इसके कैमरा सेटअप को लेकर, तो यहाँ पर आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का एक क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें टू मेगापिक्सल का मैक्रो शूट्स के लिए और टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, इसी के साथ एक ए आई लेंस भी देखने को मिल जाएगा। लेकिन गाइज, इसमें जो आपको फ्रंट सेल्फी कैमरा मिलेगा वो आपको dual punch hole selfie camera देखने को मिल जाएगा, जिसमें प्राइमरी सेंसर होने वाला है सिक्सटीन मेगापिक्सल का और एक लेंस आपको इसमें पोर्ट्रेट का भी देखने को मिल जाएगा। इसकी बैटरी कैपेसिटी काफ़ी बड़ी रहने वाली है, क्योंकि इसमें आपको मिलेगी five thousand two hundred milliampere की बैटरी कैपेसिटी, जो कि एटीन what के फास्ट चार्जर सपोर्ट के साथ आने वाली है। सो गाइज, अब हम बात करें Note eight i की। यहाँ पर आपको six point seven eight inches की एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ एक डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, जो कि I P S L C D display रहने वाली है। लेकिन गाइज, जो इसमें आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी वो काफ़ी अच्छी रहने वाली है। ये भी काफ़ी बड़ी डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा इस स्मार्टफोन में भी, लेकिन यहाँ पर आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिल जाएगा। और इसी के साथ अगर हम बात करें फ्रंट सेल्फी कैमरा की, तो single punch hole design selfie camera इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगा, जो कि एट मेगापिक्सल का रहने वाला है। इसी के साथ बात करें इसके प्रोसेसर को लेकर, तो गाइज यहाँ पर जो इसका प्रोसेसर है वो दोनों स्मार्टफोन्स में सेम रहने वाला है और इसकी बैटरी कैपेसिटी भी आपको दोनों स्मार्टफोन्स में सेम देखने को मिल जाएगी। और इसी के साथ इसमें आपको four G B sixty four G B का भी वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। लेकिन गाइज, अगर हम बात करें इसके लॉन्च डेट को लेकर, तो ये दोनों स्मार्टफोन आपको नेक्स्ट मंथ इंडियन मार्केट में देखने को मिल जाएंगे। अब बात करें इनकी प्राइसिंग को लेकर, तो Infinix Note eight की प्राइसिंग आपको देखने को मिलेगी दस से लेकर ग्यारह हज़ार के अराउंड, और जो इसका लाइटर वेरिएंट है Infinix Note eight i, उसकी प्राइसिंग आपको एट से लेकर नाइन थाउजेंड तक देखने को मिल जाएगी।
सो गाइज़, आप हमें कमेंट कर सकते हैं कि आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा और क्या इस प्राइस सेगमेंट में आप इसको ख़रीदना पसंद करेंगे। तो गाइज़, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह की किसी भी स्मार्टफोन और टेक्निकल अपडेट से जुड़ी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।